बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र Kamal NandLal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। Astro Tak की खास प्रस्तुति Kamal NandLal के महा उपाय जो आपके जीवन को सरल, सुगम और सफल बनाए। मित्रों, सबसे पहले आपसे निवेदन करता हूं कि Astro Tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो ज़रूर शेयर करें और अगर आप मेरी सेवाएं लेना चाहें तो सीधा आ जाइए astro tak डॉट कॉम पर। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के विषय पर। मित्रों, आज का जो हमारा विषय है वो बहुत खास है। काल भैरव करेंगे काले जादू टोने का अंत। काल भैरव नाम बड़ा डरावना है। काल का मतलब क्या है? काल का मतलब पहला है मृत्यु और काल का दूसरा मतलब होता है समय। और काल कौन होते हैं? यमराज। और भगवान भैरव का एक जो नाम है वह है यमांतकाय, यानी कि यमराज का भी अंत करने वाले, यम अंतकाय। और काल भैरव जयंती का विशेष पर्व है, बहुत खास पर्व। मार्गशीर्ष कृष्णाष्टमी पर काल भैरव जयंती मनाए जाने का विधान शास्त्रों में दिया गया है। देखिए, इसके लिए संदर्भ में तीन अलग-अलग वैल्यूज हैं। एक तो है भैरव विज्ञान तंत्र, दूसरा है रुद्रामल तंत्र शास्त्र, तीसरा है शिव पुराण, सबसे इंपॉर्टेंट है शिव पुराण, और चौथा जो है वो है ब्रह्म वैवर्त पुराण। इसके अलावा कालिका पुराण में भी इसी का वर्णन दिया हुआ है और अलग-अलग जगहों पर इनके वर्णन है। और बड़ा फेमस डायलॉग है बावन भैरव चौंसठ योगिनी, है ना। लेकिन आज हम आपको बताएंगे भैरव बावन नहीं होते हैं, चौंसठ होते हैं। जितनी योगिनियां होती हैं उतने ही भैरव होते हैं। और भैरव है क्या, शब्द भैरव क्या है, इसके बारे में भी बताएंगे और कैसे काले जादू टोने का, बुरी शक्तियों का अंत भैरव करते हैं, ये भी आपको बताएंगे। देखिए, शिवपुराण के अनुसार मार्गशीर्ष कृष्णाष्टमी पर महादेव रुद्र अवतार भैरव के रूप में प्रकट हुए थे। क्यों हुए थे? देखिए, महादेव के ही एक और अवतार है, उनके पुत्र कहे जाने वाले, उनका अंशावतार कहे जाने वाले अंधकासुर।
अंधक। और यही अंधक जो है वास्तु यहीं से शुरू हुआ है। शायद आपको ये लोगों को पता नहीं होगा कि वास्तु की जो शुरुआत हुई है वो अंधक से ही हुई है। तो पौराणिक मतानुसार अंधकासुर दैत्य अपनी अनीति और अत्याचार की सीमाएं पार कर चुका था। अंधकासुर दैत्य ने महादेव पर आक्रमण करने का दुस्साहस कर दिया था और उनके मस्तक पर गदा से वार कर दिया। महादेव के मस्तक से रक्त की धारा उत्पन्न हुई और उसी धारा से अंधकासुर के संहार के लिए शंकर के रुधिर से यानी कि ब्लड से भैरव की उत्पत्ति हुई। भैरव का अर्थ क्या है? भैरव का अर्थ है भय का नाश करने वाला, भय से मुक्ति दिलाने वाला। और इसका दूसरा अर्थ है मृत्यु को भयभीत करने वाला, मृत्यु को मृत्यु देने वाला। काल भैरव के बारे में अलग-अलग मान्यताएं दी गई हैं। भगवान श्री कृष्ण ने तो ये तक कहा है कि भैरव मेरी आंखें हैं। अब अलग-अलग मतानुसार हैं। कई जगह श्री कृष्ण को काली माना गया है और राधा को महादेव, तो अलग-अलग मतों के अनुसार है। लेकिन भैरव हर जगह कॉमन है। हर गांव में, हर चौराहे पर, हर शिवालय में आपको भैरव जी मिल जाएंगे। भैरव जन के नेता हैं, न देवता हैं, और इन्हें ही जननायक कहा जाता है। भगवान शंकर के जितने भी गण हैं उनके अधिपति तो गणेश हैं, लेकिन उनके सेनानायक भैरव हैं। भैरव का जो काल भैरव का स्वरूप है, भैरव में उनका रंग कोलतार से भी ज्यादा काला है। काल भैरव का विशाल प्रलंब स्थूल शरीर, अंगार का नेत्र है, लाल नेत्र और त्रिनेत्र हैं, तीन नेत्र वाले हैं, और ये काले डरावने वस्त्र धारण करते हैं। काल भैरव रुद्राक्ष की कंठमाला धारण करते हैं, इन्हें ही रुद्रांश भी कहा जाता है। रुद्र के आठवें अवतार हैं। जिस तरह से हनुमान जी ग्यारहवें हैं, काल भैरव आठवें हैं। काल भैरव के हाथों में लोहे का भयानक दंड है, इसी कारण इन्हें दंडपाणि कहा जाता है। दंड देने का काम करते हैं ये। काल भैरव काले कुत्ते की भी सवारी करते हैं, और आपने देखा होगा हमारे यहाँ पे कुत्तों को कितनी मान्यता दी जाती है। पहली रोटी गाय और आखिरी रोटी श्वान।
कालिका पुराण के अनुसार शिव के गण भैरव के चौंसठ भेद हैं, चौंसठ अलग अलग तरीके के भैरव हैं और ये आठ भागों में विभक्त हैं। जैसे ही कमल की पत्ती होती है, आठ पत्तियों की एक लेयर होती है, इस तरीके से आठ लेयर होती हैं एक कमल के फूल में, इसीलिए उसे अष्टदल कहा जाता है। Eight into eight sixty four. Brahma Vaivarta Purana के अनुसार महाभैरव संहार, अतिसांग, रुद्र, काल भैरव, क्रोध, ताम्रचूड़, चंद्रचूड़ भैरव नाम के आठ भैरव के निर्देश हैं। शिव महापुराण में भैरव को परमात्मा शंकर का ही पूर्ण रूप बताया गया है। जैसे भागवत में विष्णु का संपूर्ण रूप कृष्ण को बताया गया है, उसी तरीके से भगवान शंकर का पूर्ण रूप भैरव को बताया गया है। काल भैरव जयंती के विशेष पूजन उपाय और अनुष्ठानों से व्यक्ति को भय से मुक्ति मिलती है, सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है, सभी शत्रुओं का नाश होता है और रोगों का अंत होता है। अब क्या करें आप? देखिए, अगर जो वैदिक उपाय जानते हैं उन्हें पता होता है दही में शहद और उड़द मिला दिया जाता है तो ये वैदिक तरीके से मास्यम मध्यम है, है ना। तो आप क्या काम करें, दही ले लें, दही में शहद और उड़द मिलाएं और उस पर थोड़ा सा सिंदूर छिड़क लें और इसका भोग जो है वो काल भैरव पे लगाएं और ये जो चढ़ा हुआ भोग है इसे चौराहे पे रख दीजिए और एक विशेष मंत्र का जाप कीजिए, क्लीम काल काष्ठाय नमः, क्लीम काल काष्ठाय नमः। आश्वस्त करता हूं, काले जादू टोने से निश्चित मुक्ति मिलेगी। मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें Astro Tak और अपने मित्र Kamal NandLal को इस उम्मीद के साथ इजाज़त दीजिए कि हम सभी का आने वाला कल सुंदर, सुखद और स्वर्णिम हो। नमस्कार, नमः शिवाय।